दोस्तों, अक्सर हमें जो है शिकायत रहती है ऑर्गेनाइजेशन से, इंस्टीट्यूशन से कि सब कुछ होने के बाद वो रिएक्ट करते हैं। स्कैम्स, तकरीबन तकरीबन हर इंसान की शिकायत रहती है कि स्कैम होने के बाद ही क्यों पता लगता है, उसे पहले से ही क्यों नहीं वॉच पर रखा जाता। अब ये तो क्रिटिसिज्म की बात हो गई, या ये कहें कि शायद इसे बचाना या इसे पहले से पूरा शत प्रतिशत जो है ठीक कर देना सबके बस का काम नहीं है। बट जहां पर इंस्टीट्यूशन सही काम करता है हमें उन्हें प्रोत्साहन भी करना चाहिए, उनकी एप्रिसिएशन भी करनी चाहिए। और आज हम कुछ इसी के बारे में बात भी करेंगे और मैं अपने पॉइंटर्स लेकर आया हूं आपके लिए कि क्यों मुझे लगता है कि SMALLCASE एक स्कैम था या एक स्कैम है, और शायद SEBI ने उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाकर उनका बिजनेस मॉडल तो अच्छे खासे लेवल पर जो है हिला डाला है, बट क्योंकि SEBI ने पहले एक्ट किया इस बार और कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा हो जाता स्कैम और बहुत बहुत दिक्कत में आ जाते retail investor, उससे पहले इसे काबू में कर दिया गया। मैं पहले ही बता दूं, मैं जो नाम ले रहा हूं, जो इंस्टीट्यूशंस के नाम आएंगे, जैसे SMALLCASE की बात होगी, ये सब जो है मेरा Opinion है, जो मुझे लगता है। किसी इंस्टीट्यूशन को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को ना मैं बदनाम कर रहा हूं, ना मैं उन्हें पिन पॉइंट कर रहा हूं। मेरी ये इंडिविजुअल राय है जो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर as a freedom of speech आप तक जो है पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। आप माने या ना माने वो आपके ऊपर है। ये सब कुछ एजुकेशनल पर्पस के लिए है और रिपीट कर रहा हूं, मेरी अपनी पर्सनल राय है। हो सकता है मैं गलत हूं, हो सकता है मैं सही हूं, बट ये डिसाइड करना हर इंडिविजुअल का काम है, क्योंकि मैं एज इंडिविजुअल जो मानता हूं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। बात करेंगे SEBI की, उन्होंने SMALLCASE पर कुछ एक्शन किया। क्यों मुझे लगता है SMALLCASE एक स्कैम था, क्यों एग्जीक्यूशन में बहुत बहुत बड़ी दिक्कतें थी इसमें, इसके अलावा हमें और आपको क्या करना चाहिए और भी बहुत कुछ। नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। मेरा नाम है ईशान, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। लेकर आया हूं आपके लिए अनदर वीडियो। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कर कर ऑल बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी व्यूज, अपनी राय दे सकते हैं और जरूर आप जो है अपना वर्डिक्ट, अपना Opinion शेयर कीजिएगा। ट्विटर पर भी ज्वाइन कर कर रखिए, ट्विटर पर भी रिस्पॉन्ड कीजिएगा। और स्टार्टिंग में मैं बता दूं, मैं SMALLCASE को एज जो वो कर रहे थे, एज अ सिस्टम जो बना रहे थे, उसे स्कैम कह रहा हूं। और एक पॉसिबल, शायद उन्हें पता भी ना हो ये स्कैम हो सकता है, बट ये पॉसिबली retail investors के लिए बहुत बहुत बड़ा जो है एक बुरी चीज हो सकती थी। और मैं उस चीज को जो है कह रहा हूं, मैं बिल्कुल भी एडवाइजर्स या जो लोग इसके साथ एसोसिएटेड हैं, जो एडवाइजर के तौर पर एसोसिएटेड हैं, उन्हें मैं बिल्कुल कुछ नहीं कह रहा हूं। वो अपनी जगह बिल्कुल सही हैं, वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे या कर रहे हैं, उन्हें हक है, वो रजिस्टर्ड भी हैं और उन्हें जो है बिल्कुल भी, मैं बिल्कुल कुछ नहीं कह रहा हूं, वो अपना बस काम कर रहे हैं। बट उस काम करने में जो वो प्लेटफॉर्म है वो है सबसे बड़ी दिक्कत, कर रहे हैं उसी के बारे में बात। तो सबसे पहले मैं इस पूरे सिस्टम को SMALLCASE के स्कैम क्यों कह रहा हूं। नंबर वन पॉइंटर, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं है। जी हां, सही सुना आपने, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी ना होना SMALLCASE का एक बहुत बड़ा केस है, ये एक स्कैम है। क्यों? क्योंकि SMALLCASE पर अब अगर आप जा रहे हैं तो आपको क्या लगता है, आप एक प्लेटफॉर्म पर जा रहे हैं जिसका नाम अच्छा है, जिनके लिंक्स अच्छे हैं, जिनके प्रमोटर्स शायद अच्छे हैं, जिनके पास फंडिंग अच्छी है, जो कई लोगों के साथ, कई बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन के साथ जो है टाई अप कर रहे हैं, बट उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो कुछ है ही नहीं। वो केवल और केवल एक प्लेटफॉर्म अपना जो है बनाकर सभी एनालिस्ट को बुला रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि अपनी अपनी ऑडियंस को लेकर आइए और सब्सक्राइब करवाइए। और सबसे बड़ी बात, SMALLCASE अपने एंड से ना किसी चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है, ना परफॉर्मेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना प्रोडक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना परफॉर्मेंस के साथ रिजल्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ भी नहीं। SMALLCASE अपनी कमीशन ले रहा है जैसे कि एक मिडल मैन लेता है, और आपको जो है इन्वेस्टर्स या आपको कहें आपको जो है एनालिस्ट से मिलाने की कोशिश कर रहा है, जबकि वो लोग जो हैं वो खुद एनालिस्ट के लोग ही हैं, एनालिस्ट से इन्फ्लुएंस होकर आ रहे हैं। और इस सारे सिनारियो में प्रमोट सिर्फ SMALLCASE होता है और वाह वाही आएगी तो SMALLCASE की आएगी, बदनामी होगी तो वो एनालिस्ट की होगी, यानी कि मीठा मीठा गप गप, कड़वा कड़वा थू। और जब रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आएगी, SMALLCASE केवल और केवल ये कहकर छूट जाएगा, कुछ भी जिंदगी में हो जाए इसकी, कि हम तो केवल और केवल एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर हैं, हम सर्विस प्रोवाइड नहीं करते हैं, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनालिस्ट की है। अरे भाई, अगर वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी एनालिस्ट की है, वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी और की है और आपकी है ही नहीं, तो आप अपने प्लेटफॉर्म में क्या मुर्गियों के अंडे दिखाने के लिए बैठे हैं कि ये अंडे देख लीजिए, कसूर सारा मुर्गी का, टूटा वो आपका, और बाकी सबको अपने अपने पैसे मिलेंगे, फंसेगा कौन? Retail investor. भाई ये जो प्लेटफॉर्म है या ये जो चीज है बहुत बुरी है और शायद retail investor को इस चीज का स्टार्टिंग में एहसास नहीं होता। फिर नेक्स्ट पॉइंटर आता है मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ, क्योंकि जीरो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रिजल्ट भी जीरो है, क्यों मैं कह रहा हूं वो भी मैं आगे बताता हूं, और उसके साथ साथ बहुत हाई फीस। सही सुना आपने, फीस के नाम पर आई I mean mean, आप कहना क्या चाहते हैं जब आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। एग्जीक्यूशन पार्ट में मैं बाद में आऊंगा। जब आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, आपने केवल एक वेबसाइट खोलने का वो सारा फीस रखा है। एग्जाम्पल के तौर पर एक एनालिस्ट की मर्जी है, वो एक हजार रुपए फीस रखे या एक लाख रुपए फीस रखे, वो एक मंथली फीस रखे या एक साल की फीस रखे, भाई आप वहां पर क्या कर रहे हो? ये सब कुछ तो आप जो है केवल और केवल डेवलपर के तौर पर काम कर रहे हो, और उसके ऊपर आप अपनी एक कमीशन जो है वो चार्ज करते हो, और वो भी एक दो परसेंट नहीं होता है, वो भी काफी जो है हाई कमीशन बेस्ड होता है। लिटरली आप पार्टनर बन जाते हो। तो लिटरली आप सारी चीजों में पार्टनर की तरह जो है काम करोगे, प्रॉफिट्स में पार्टनर की तरह काम करोगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी कुछ होगी नहीं। फंसेगा अल्टीमेटली कौन? retail investor. क्यों? क्योंकि रिजल्ट की तो गारंटी नहीं होती है कभी भी कहीं पर, और ये फैक्ट है शेयर मार्केट में रिजल्ट्स की गारंटी नहीं होती है, बट वो रिजल्ट्स की गारंटी या वो रिजल्ट्स का जो भी भार होगा वो एनालिस्ट उठाएगा। आप एज अ SMALLCASE क्या करेंगे? जब आप पैसा, जब आप कमीशन, जब आप एक प्रोडक्ट में सारा कमीशन ले रहे हैं, मेजर तौर पर कमीशन ले रहे हैं, अच्छा खासा इंडस्ट्री रेट के हिसाब से कमीशन ले रहे हैं, आपका रोल उसमें क्या रहा? और आपके प्लेटफॉर्म पर कोई आया है, किसी और के प्लेटफॉर्म पर नहीं गया है, तो रिजल्ट्स आपने कुछ प्रोड्यूस नहीं करने हैं, क्योंकि वो आपकी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना वो आपका एरिया है, बट पैसों के मामले पर आप अव्वल दर्जे पर रहना चाहेंगे। ये भी एक बहुत बड़ी जो है साजिश है, बहुत बड़ा कसूरवार है ये प्लेटफॉर्म। फिर बहुत बड़ी दिक्कत आती है इस प्लेटफॉर्म की, ये अपने आप को, हालाँकि ऑफिशियली शायद ये ना करते हो, बट अपने आप को म्यूचुअल फंड से कंपेयर करते हैं, अपने आप को इंडस्ट्री के पैमानों से कंपेयर करते हैं, अपने लोगों की, अपने एनालिस्ट की परफॉर्मेंस इंडेक्स के साथ परफॉर्मेंस के साथ जो है कंपेयर करते हैं। मतलब ये क्या हो रहा है? म्यूचुअल फंड या इंडस्ट्री के साथ आप अपनी ये मंथली, वीकली, ईयरली सब्सक्रिप्शंस को आप कंपेयर कर रहे हैं। अपने आप में ये बहुत हँसी वाली बात है। आप अपने प्लेटफॉर्म को, अपने जो ये आप कर रहे थे या करना चाहते थे, इसे आप म्यूचुअल फंड से कंपैरिजन कर ही नहीं सकते। आप इसका कंपैरिजन केवल और केवल individual investors, individual analyst, individual traders के साथ कंपेयर कीजिए, ना कि इंडेक्स के साथ, म्यूचुअल फंड के साथ। और म्यूचुअल फंड आपसे जो है महीने की, हफ्ते की, साल की सब्सक्रिप्शन फीस नहीं लेता है, आप वो भी लेते हैं। तो आपकी परफॉर्मेंस जो कंपेयर करने वाला चीज है, कंपैरिजन करने वाला चीज है, वो गलत है। आप इंडेक्स के साथ कंपेयर करना चाहते हैं, अरे भाई इंडेक्स कहता ही नहीं है कि मैं जो है मंथली आपको रिटर्न दूँगा, मैं ईयरली आपको रिटर्न दूँगा। ये कंपैरिजन अपने आप में करना, अब आप कहेंगे कि ये तो सिर्फ एक रेफरेंस पॉइंट के लिए है, बट वो रेफरेंस पॉइंट एक retail investor के लिए हो जाता है कि अगर इंडेक्स पांच परसेंट है, आपका कोई एनालिस्ट दस परसेंट है, और आप प्रमोट भी माशाअल्लाह उन्हें करते हैं जिनकी परफॉर्मेंस आपको देखने में अच्छी लग रही होती है। सिस्टम है, सारा कुछ एल्गोरिदम है, और एल्गोरिदम को पता है कि फिफ्टीन परसेंट अगर किसी ने रिटर्न जो है दो महीने में, एक महीने में दिया है, उसे प्रमोट किया जाए। और retail investor क्या सोचता है, अरे बाप रे बाप, इंडेक्स ने पांच परसेंट दिया है, ये इंसान पंद्रह परसेंट दे रहा है, तो सीधा जो है दिमाग लगता है कि भाई मुझे ये रिटर्न हाई मिल रही है और मैं इसे इन्वेस्ट करता हूं, इसे सब्सक्राइब करता हूं। और ये है वो बड़ा स्कैम। जब आप परफॉर्मेंस का कंपैरिजन करते हैं, आपका कंपैरिजन रेफरेंस पॉइंट के लिए अच्छा है बट प्रैक्टिकल नहीं है, और क्योंकि वो प्रैक्टिकल नहीं है इसलिए वो अपने आप में सही नहीं है, और क्योंकि वो अपने आप में सही नहीं है वो रिटेल इन्वेस्टर को एज अ लॉलीपॉप काम आता है, वो रिटेल इन्वेस्टर को एज अ लॉलीपॉप जो है ललचाता है। और मेरे लिए जो चीज रिटेल इन्वेस्टर को ललचाती है, जो चीज भाव, जो चीज पैसे, या जो चीज उन्हें ये रियलाइज कराती है कि पता नहीं आप कितना पैसा इसमें से कमा सकते हैं, वो अपने आप में कहीं ना कहीं दिक्कत वाली चीज है। फिर बारी आती है पास्ट रिकॉर्ड की। म्यूचुअल फंड में क्या कहा जाता है या स्टॉक मार्केट के लिए क्या कहा जाता है, इसका पास्ट रिकॉर्ड देखिए। स्टॉक्स के लिए क्या कहा जाता है, पास्ट रिकॉर्ड देखिए, पास्ट परफॉर्मेंस देखिए। और इन जैसे प्लेटफॉर्म जो कि बने ही लालच की वजह से है, जो कि बने ही बोगस तरीके से है, जो कि बने ही दूसरों के सिर पर हैं और जिनका रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं है, रिजल्ट एक्सपेक्टेशन कोई नहीं है, वो केवल और केवल जो है लालच को लालच से बढ़ा रहे हैं, उनका पास्ट रिकॉर्ड ही नहीं है। प्रीवियसली पूछिए पांच दस साल पंद्रह साल पहले ये कहां थे और आने वाले पांच दस सालों के लिए इनका विजन प्लान क्या है। इनका विजन प्लान केवल और केवल सेल्स है। उस सेल्स का मतलब ये है ये केवल और केवल लोगों को लाना चाहते हैं एज अ एनालिस्ट और बेचना चाहते हैं प्रोडक्ट्स, और चाहते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर लालच जो है इनके लेकर और आता रहे, अपनी मंथली सब्सक्रिप्शन, अपनी वीकली या अपना सालाना सब्सक्रिप्शन देता रहे और ये मजे करते रहें। जीरो रिजल्ट, जीरो परफॉर्मेंस और जीरो एक्सपेक्टेशन और जीरो लायबिलिटी, जीरो रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ये अपना धंधा चलाते रहें, बट किसी भी चीज के लिए इन्हें लायबल ना कहा जाए। और रिटेल इन्वेस्टर जो है, और सबसे इंटरेस्टिंग बात देखिए, एनालिस्ट एक नहीं है इनके पास, सौ, दो सौ, तीन सौ, पांच सौ, पता नहीं कितने एनालिस्ट होंगे। अगर एक एनालिस्ट खराब हो जाए ये तो <laughs> उसे जो है प्रमोट करेंगे, इनके लिए दस एनालिस्ट और बैठे हैं, सौ एनालिस्ट और बैठे हैं। और रिटेल इन्वेस्टर को क्या देखेगा? रिटेल इन्वेस्टर वो बुरे एनालिस्ट की बुरी परफॉर्मेंस या किसी एनालिस्ट की बुरी परफॉर्मेंस देख ही नहीं पाएगा कभी, क्योंकि ना सिस्टम उसे दिखाएगा ना ये अपने आप दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि जो दिखता है वही आपको जो है इन्फ्लुएंस करता है। कोई एनालिस्ट ये नहीं कहेगा मैंने नेगेटिव जो है पंद्रह परसेंट रिटर्न दिया इतने महीने में, बट पॉजिटिव पंद्रह परसेंट वाले ये भी प्रमोट करेंगे और एनालिस्ट भी अपने आप को प्रमोट करेगा, और आप एज अ रिटेल इन्वेस्टर जो है वहां पर फंस सकते हैं और फंसेंगे डेफिनेटली। इसीलिए मैं कह रहा हूं ये पोटेंशियली अपने आप में स्कैम है। म्यूचुअल फंड में देखिए, स्टॉक मार्केट में देखिए, past record, past performance crystal clear है। यहां पर तो भैया एनालिस्ट का नहीं पता कि वो एक महीना और रहेगा इनके साथ या नहीं, और आप क्या सोचते हैं परफॉर्मेंस रहेगी या नहीं। तो अपने आप में ये बहुत बड़ा स्कैम पोटेंशियल था जिसे SEBI ने रोक दिया, एटलीस्ट रोकने की कोशिश की। और मैं जानता हूं हो सकता है कुछ ना कुछ साम दाम दंड भेद कर कर कोई ऐसा घुमाने वाला रास्ता ये ढूंढ लेंगे और फिर से अपनी दुकान चलानी शुरू कर देंगे, क्योंकि SEBI के ऑर्डर में उन्होंने मेंशन किया है कि परसेंटेज एलोकेशन आप जो है नहीं दे सकते बीइंग अ एनालिस्ट या बीइंग अ research analyst. तो बेसिकली ये कोई ना कोई जो है तुक्का या कोई ना कोई ट्रेड जो है उसमें से निकाल लेंगे और एक ना एक जो है वीक लिंक निकाल कर अपना काम कर लेंगे। बट ये बहुत जरूरी है retail investor तक बात पहुंचानी। बट बात यहीं पर खत्म नहीं हुई है, इसे हम थोड़ा सा और लेकर जाएंगे। दिक्कतें यहीं तक नहीं है और दिक्कतें यहीं तक रह नहीं सकती। इसका इलाज क्या है वो भी डिस्कस करूंगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक जरूर कर दीजिएगा। इंफॉर्मेशन के साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि अल्टीमेटली आज नहीं तो कल आप इस चीज में फंसेंगे, आप फंस सकते हैं। मैंने केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए बता रहा हूं, मानना ना मानना आपके ऊपर है। तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एजुकेशनल कंटेंट इस चैनल पर रेगुलर आता है और वो आपके ऊपर है, आप कितना ग्रैब कर सकते हैं, कितना सीख सकते हैं। चलते हैं आगे और अब बात करेंगे एग्जीक्यूशन पार्ट की, जो कि और भी फनी, और भी मजेदार और, और भी भयंकर और भी डरावना हो सकता है। अब एग्जीक्यूशन जब बात आती है, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग इन्होंने बिजनेस मॉडल निकाला हुआ है। नॉर्मली मेरे दिमाग में ऐसे होता था कि भैया SMALLCASE है तो आप जो है इन्हें सब्सक्राइब करेंगे, उन सब्सक्रिप्शन में जो है SMALLCASE के अंडर जो एनालिस्ट हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी SMALLCASE लेगा, और आप जिस चीज को सब्सक्राइब कर रहे हैं आपको केवल और केवल जो है कुछ पैसे लगाने हैं। एग्जांपल के तौर पर अगर लाख रुपए लगाना है, लाख रुपए लगाइए और SMALLCASE अपने हिसाब से काम करेगा और आपको रिटर्न देगा। भाई यहां पर तो कहानी डिफरेंट है। यहां पर यूजर को एज अ इंडिविजुअल को मैनुअली करना पड़ता है सब कुछ। मैनुअली मैं अपना जो है अकाउंट इनके साथ लिंक करूं, अपने अकाउंट को जो है ऑथराइज करूं, इन्हें जो है कई चीजें जो हैं देखने के लिए, समझने के लिए, और अपना रिकॉर्ड डाटा इनके पास छोड़ूं। फिर एग्जीक्यूशन मैं खुद करूं अपने अकाउंट में जाकर। ये वहां पर क्या जीजा जी बैठे हैं मेरे कि जो ये बोलेंगे वही मैं करूंगा। आई I mean mean, ये जो है इनके प्लेटफॉर्म पर एनालिस्ट जो है अपनी रिकमेंडेशंस देगा, ये उसे जो है सम कर कर पता नहीं क्या कुछ कर कर जो है एलोकेशन वाइज मुझे मेल करेंगे या मेरे अकाउंट तक पहुंचाएंगे कि आज मैं उसे देखूंगा, फिर मैं अपने ले-, अपने लेवल पर जो है अपने अकाउंट पर उसे ट्रेड करूंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मैं वो करूं या ना करूं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मेरी है, मैं कब करूं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी है, मैं करूं भी या ना करूं वो भी मेरे जिम्मे है। एनालिस्ट ने या इन्होंने जब वो अपना काम कर दिया, जब वो स्टॉक या एलोकेट कर दिया, इनकी परफॉर्मेंस वहां से शुरू। मैं अगर एक दिन बाद करूं या मैं पांच घंटे के बाद करूं, मेरी परफॉर्मेंस वहां से शुरू। भाई वाह, यहां तो जलवे ही और हैं। बेसिकली अगर मैनुअली मुझे एग्जीक्यूट करना है तो मैं किस घंटी बजाने का आप लोगों को पैसा दे रहा हूं और आप लोग कमीशन ले रहे हैं। मैं डायरेक्टली जाकर उस इन्वेस्टर के साथ या उस एनालिस्ट के साथ क्यों नहीं मिल जाता?
आपका रोल क्या है? केवल और केवल लालच प्रोड्यूस करना और एक प्लेटफॉर्म दिखाना, केवल दिखाने के लिए दिखाना कि यहाँ पर बहुत सारे एप्पल्स हैं, जो जौन सा मर्जी आकर तोड़ लीजिए। इसलिए मुझे लगता है एग्जीक्यूशन पार्ट पर भी ये बहुत बड़ा स्कैम है। फिर जब आप लिंक कर रहे हैं अपने ब्रोकर को, जैसे सपोज अगर मेरे पास जीरोधा है, अगर मेरे पास आईआईएफएल है, मेरे पास कोटक है, अगर मैं उस चीज को आपके साथ लिंक कर रहा हूं, वो इतनी सारी टर्म्स एंड कंडीशन, लिटरली मैं नहीं कहता कि आपने जो है क्या कुछ उसमें से असेस करना है क्या नहीं, बट मैं बीइंग अ retail investor भाई मैं क्यों आप तक पहुंचाऊं कि मेरे पास कितना फंड है, मेरे पास कितना पैसा है, मैं क्या कर रहा हूं क्या नहीं कर रहा, एग्जीक्यूट क्या कर रहा हूं क्या नहीं, मेरी होल्डिंग क्या है क्या नहीं, भाई मैं आप तक वो बात क्यों पहुंचाऊं? आप कौन होते हैं मेरे अकाउंट पर जो है नजर रखने वाले? मैंने आपकी सर्विस सब्सक्राइब की है, अपने आप को या आपको अपना एनालिस्ट नहीं बना लिया है। आपकी सर्विस लेने का यह मतलब नहीं है कि मेरा सारा अकाउंट, मेरी सारी डिटेलिंग आप खोलकर जो है उसे अपने सिस्टम पर, अपने जो है सर्विस पर देख पाए कभी भी। और ये फैक्ट है, अगर मैं किसी चीज को एग्जीक्यूट नहीं कर रहा हूं उसका डाटा भी आपके पास है, अगर मैं किसी चीज को एग्जीक्यूट कर रहा हूं वो डाटा भी आपके पास है। भाई इसका मतलब ये है कि आप तो स्पाई कर रहे हैं मेरे ऊपर, और ये चीज की आपको जरूरत क्यों है? क्यों नहीं आपका प्लेटफॉर्म ऐसा होता कि आप अपने प्लेटफॉर्म पर करिए जो करना है, वहां पर चाहे मेरा अकाउंट एक अलग खुलवा लीजिए। इन एनी केस आप अकाउंट तो खुलवाते ही हैं उस इंडिविजुअल का, तो उस इंडिविजुअल का अकाउंट भी आपके पास है, बट उसका ब्रोकिंग अकाउंट कहीं और है, उस ब्रोकिंग अकाउंट का असेस जो है देखने का, समझने का उसका रिकॉर्ड आपके पास है। एग्जीक्यूशन केवल और केवल retail investor और बंदा करेगा, आप क्या करेंगे भैया उसमें? ये बहुत बड़ी एग्जीक्यूशन में दिक्कत है, जहां आपके पास है सब कुछ, दे आप जो है कुछ नहीं रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी परफॉर्मेंस कुछ नहीं है, करना retail investor ने है, भैया पैसे किस चीज के ले रहे हैं? ये स्कैम ना कहूं तो और मैं इसे क्या कहूं? मतलब एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपकी वेबसाइट है सिर्फ, उस वेबसाइट पर काम कौन कैसे कर रहा है आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। उस वेबसाइट पर जो क्लाइंट बन रहे हैं वो क्लाइंट कहां से आए, कहां गए, कहां उनके बन रहे हैं, किसी का कुछ पता ठिकाना नहीं। आप अपने नाम पर बजा रहे हैं सब क्लाइंट्स को, बट आपका जो है बेस नहीं। उसके बाद परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस का लेखा जोखा, परफॉर्मेंस का रिकॉर्ड, परफॉर्मेंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी नहीं। एग्जीक्यूशन वो बंदा खुद करेगा जिसने सब्सक्राइब किया, वो करे ना करे, कब करे, कैसे करे, आप अपने फिक्स टाइम पर जो है अपनी परफॉर्मेंस काउंट करते हैं, वो रेट्स उनके पास मिले भी या नहीं उसका कोई पता ठिकाना नहीं। ओ भैया ये हो क्या रहा है, ये एग्जैक्टली है क्या, ये स्कैम है और क्या है? मतलब एक जगह मैं जा रहा हूं जहां एड्रेस जो है वो, वो भी किसी और का, जगह किसी और की, सामान किसी और का, ले जा कोई और रहा है, मतलब हो क्या रहा है यहां पे? ये स्कैम है अपने आप में। अगर मतलब अगर ये स्कैम नहीं है तो आप इसे क्या कहेंगे? बिजनेस मॉडल? अरे घटिया बिजनेस मॉडल। जिसने भी ये सोचा वो, वो कुछ मानिए या ना मानिए, वो चलाकियाँ और ये फंडिंग रेज करने में बहुत उस्ताद होगा और उसने अच्छे से जो है टोपी सबको पहनाई होगी, ये लिख लीजिए। और इसीलिए retail investor तो बहुत दूर की बात है, अगर कोई इंसान इंटेलिजेंट लोगों को अच्छी खासी टोपी पहना लेता है तो retail investor तो वैसे ही भागा भागा आएगा, क्योंकि एनालिस्ट का नाम, एनालिस्ट की परफॉर्मेंस, एनालिस्ट की पेडिग्री, एनालिस्ट का सब कुछ, एनालिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, एनालिस्ट के सिर पर जो है आप अपना धंधा चला रहे हैं, मतलब ये स्कैम है भैया। मतलब बेसिकली सब कुछ करेगा एनालिस्ट, परफॉर्मेंस ना परफॉर्मेंस, अच्छा बुरा सब उसका, आप क्या कर रहे हैं स्कैम। खैर अब मैं इसे सम अप भी करूँ और मेरे ख्याल से हमारे लिए सजेशंस क्या हैं, हमें ये सारी चीजों से कैसे बचना चाहिए, वो भी मैं आपके साथ अभी जो है डिस्कस करने जा रहा हूं। मुझे जरूर बताइएगा, मुझे तो हँसी आती है ऐसे बिजनेस मॉडल्स पर, ऐसे बिजनेसेस पर, ऐसे लोगों पर जो ये इन, इन जैसी चीजों पर इन्वेस्ट करते हैं और इन्वेस्ट करने की सोचते हैं। मतलब दिमाग क्या घर पर छोड़कर आते हो जब आप इन्वेस्ट करते हो, फिर आप SEBI को कहते हो, सिर्फ आप लोगों को कहते हो कि स्टॉक मार्केट में नुकसान हो गया, ये बंदे ने मुझे लूट लिया, उस बंदे ने मुझे लूट लिया। भाई आपका दिमाग घास चरने जाता है क्या जब आप ये सारी चीजों में इन्वेस्ट करते हो जाकर? सीधा सीधा गोल्ड, सिल्वर, ईटीएफ्स अवेलेबल है, सीधा सीधा stock, mid cap, small cap, large cap, Nifty, bank Nifty, IT, metal ETF के तौर पर अवेलेबल है। वहाँ पर म्यूचुअल फंड की सारी दुनिया बैठी है, म्यूचुअल फंड्स अवेलेबल हैं, और आपको जाना है ऐसे प्लेटफॉर्म्स पर जो आप मतलब जो Literally जो है मतलब किसी काम के नहीं है। बट खैर सजेशंस देने जा रहा हूँ क्या करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की बात नहीं है, फ्यूचर में कुछ और नाम से कोई और प्रोडक्ट आएगा, आप उसे बचकर रहिए और इसके अल्टरनेटिव्स क्या हैं, आप किस तरह जो है चीजें जो हैं आपको करनी चाहिए। तो मैं सम अप करूँ और अपनी सजेशंस दूँ उससे पहले ये डिसाइड कर लेते हैं कि भाई मिडल मैन आपकी और किसी और की डीलिंग में होना ही नहीं चाहिए और शेयर बाजार में तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर आपको किसी एनालिस्ट की सर्विस लेनी है, उस एनालिस्ट को कहो कि भाई खुद की वेबसाइट बना, खुद की सर्विसेज बना, खुद की ऐप बना, खुद का प्लेटफॉर्म बना और वो सर्विस प्रोवाइड कर, हम डायरेक्टली तुमसे पूछेंगे कि भाई रिजल्ट क्या है, परफॉर्मेंस क्या है, पैसा क्या ले रहे हो, क्या ले रहे नहीं ले रहे हो, कैसा क्या नहीं। आप अगर करना चाहते हो डायरेक्टली करो। जब आप मिडल मैन को बीच में ले आते हो और वो मिडल मैन अगर आपको जो है ये कह रहा है कि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ नहीं है, ये गलत है। इस किस्म के प्लेटफॉर्म्स शुड बी अवॉइडेड। आपने उस प्लेटफॉर्म पर जाना है, एग्जांपल के तौर पर अगर आपने म्यूचुअल फंड में जाना है तो डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स अवेलेबल हैं, चाहे वो एक्सिस का हो, चाहे वो कोटक का हो, चाहे वो निपॉन का हो, चाहे वो एचडीएफसी का हो, चाहे वो रिलायंस का हो, या जो भी हो। तो डायरेक्टली एडवाइजर से बात कीजिए, उन्हें कहिए अपने डायरेक्ट प्लेटफॉर्म पर हमें बताइए क्या करना है क्या नहीं, सो that जो वो कहेंगे, क्योंकि वो रजिस्टर्ड हैं, और हाँ as per industry registered advisors को ही ढूंढिए, और जो वो कहेंगे, जैसे वो कहेंगे क्या करना है क्या नहीं, वो आपके डिसीजन के ऊपर होगा। वहां पर आपका जो है एग्जीक्यूशन जो भी होगा। अब एग्जांपल के तौर पर अगर किसी एनालिस्ट ने जो है आपको 10 स्टॉक्स जो है गंदे दिखाए, बुरे दिखाए और परफॉर्मेंस आपकी नहीं है, तो एटलीस्ट आपको पता है कि भैया ये एनालिस्ट की गलती है, यहाँ गलती है, आप डायरेक्टली आंसर पूछ सकते हैं, हैंड होल्डिंग या रिस्पॉन्सिबिलिटी या उस एनालिस्ट को पूछ सकते हैं। और कई तो जो है अगर आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, सोशल मीडियाज एक्टिव हैं, बहुत सारी चीजें हैं, आप डायरेक्टली जो है कम्युनिकेट कर सकते हैं, सो that 10 और लोगों को पता हो कि ये इंसान अच्छा है, ये इंसान बुरा है, कोई इशू नहीं है। बट जब SMALLCASE जैसे प्लेटफॉर्म्स की बात आती है, वहां पर बदनामी शायद सिर्फ एनालिस्ट की हो जाए, बट SMALLCASE को शायद जो है लोग नहीं कहेंगे। और अगर SMALLCASE की बदनामी होनी भी शुरू हो तो उनका तो बहुत आसान है काम कि भाई ये तो हमारा काम ही नहीं है, हम तो ये कर रहे हैं, हमारे पास ये प्रोडक्ट है, हमारे बेस्ट प्रोडक्ट्स पे क्यों नहीं आए आप। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसलिए अगर आप किसी की सर्विसेज लेना चाहते हैं डायरेक्टली उनके पास जाइए। और इसके अलावा जब आप डायरेक्टली किसी एनालिस्ट के पास जाते हैं, उस एनालिस्ट को डर भी रहेगा कि भाई मेरी परफॉर्मेंस, मेरा रिजल्ट, लोग 10 20 100 हजार जितने भी हैं वो मेरी परफॉर्मेंस को काउंट कर रहे हैं। डायरेक्टली अगर कुछ गलत किया तो बदनामी मेरी अकेले की होगी, नहीं तो कई एनालिस्ट ने तो अपने SMALLCASE के नाम ही ऐसे ऐसे रखे हुए हैं कि उनका नाम भी लोगों को जो है पता नहीं लगेगा। एग्जाम्पल के तौर पर किसी एनालिस्ट ने अगर नाम रख लिया ABC small smallcase fund, अब वो एनालिस्ट कौन है किसी को पता ही नहीं लगेगा। बदनाम करने वाला तो ये कहेगा ना एबीसी SMALLCASE फंड में मेरा पैसा लुट गया, डूब गया, बट उस एनालिस्ट का नाम ही नहीं आएगा। तो डायरेक्ट नाम से जो है उन्हें प्रॉब्लम रहेगी जब आप डायरेक्ट डील करेंगे किसी एनालिस्ट के साथ, और तब जो है वो ज्यादा सही रहेगा, तब रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हाई पर रहेगी, तब आपकी प्रोडक्टिविटी भी, और तब अगर किसी ने आपके साथ गलत किया वो आपका एज अ रेफरेंस पॉइंट लोगों के लिए रख सकते हैं कि इस बंदे ने मेरे साथ गलत किया, और फिर जो है जो इंडिविजुअल अगला जो नेक्स्ट कोई भी आएगा वो उसके डिसीजन के ऊपर है, उसे कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। क्योंकि इमेजिन कीजिए ना, अगर SMALLCASE पे जो है एक हजार, ये चलिए सौ एनालिस्ट हैं, उन सौ में से तीस गंदे हैं और तीस की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है, बचे वो तो चालीस पचास को जो है प्रमोट करते रहेंगे, और जब तक वो सही रहेंगे वो उन्हें साइकिल में रखेंगे, इतने में नए एनालिस्ट आ जाएंगे, वो ऑन बोर्ड हो जाएंगे, तो उनका साइकिल तो ऐसे चलता रहेगा, इन बिटवीन retail investor चलता रहेगा, हरास होता रहेगा, नुकसान करता रहेगा, किसी को प्रॉफिट भी होता होगा डेफिनेटली, बट मेजोरिटी तौर पर नुकसान करता रहेगा, प्रॉब्लम आती रहेगी, ना वो किसी को बोलने लायक, ना वो कहीं पर कुछ करने लायक, और अल्टीमेटली जो है रिजल्ट ये होगा कि retail investor जो है फिर से वहां पर फंस जाएगा और एक स्कैम का जो है शिकार हो जाएगा। अब बहुत इंपॉर्टेंट मेरी सजेशंस आपके लिए क्या हैं जो आपको इग्नोर नहीं करनी चाहिए। अभी तक अगर आप वीडियो देख रहे हैं इसका मतलब आपको इंटरेस्ट भी है, आप समझ भी पा रहे हैं ये वीडियो को, और वीडियो को लाइक तो आपने कर दिया होगा I am sure. आपका अब काम है इसे शेयर करना, ट्विटर पर भी शेयर कीजिए, सब जगह शेयर कीजिए। और मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं किसी को बदनाम, किसी को हरास या किसी को भी जो है ऑब्जेक्शन क्रिएट नहीं कर रहा हूं, मैं केवल और केवल अपनी Opinion दे रहा हूं as a freedom of speech.
मेरी Opinion है मेरे चैनल पर और मैं अपने चैनल पर अपनी ऑडियंस के साथ एक केवल और केवल Opinion शेयर कर रहा हूं। जिसने मानना है मानिए, जिसने नहीं माना ना मानिए। अगर मेरे किसी पॉइंटर पर आपको दिक्कत है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उस पॉइंटर का रेलेवेंट रिप्लाई करिएगा, ऐसे ही नहीं कुछ भी बोल दीजिएगा, रेलेवेंट रिप्लाई। और अगर कोई इंफॉर्मेशन आपको लगती है मेरे तक पहुंचानी चाहिए तो जरूर जो है शेयर कीजिएगा। अब मेरी सजेशन तो ये है सबसे पहले कि अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट रूट है म्यूचुअल फंड का। म्यूचुअल फंड में रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, फंड्स भी हैं, फंड मैनेजर्स भी हैं, वहां पर पूरा इकोसिस्टम है। और कुछ फंड मैनेजर्स अगर फ्रंट रनिंग भी करते हैं, जैसे रिसेंटली न्यूज आई थी, उसके आपके फंड को ज्यादा बहुत बड़ी दिक्कत नहीं आने वाली। वहां पर बहुत बड़े लेवल पर जो है चीजें चेक होती हैं और फ्रंट रनिंग से आपके फंड पर जो है असर नहीं पड़ेगा अल्टीमेटली, वो कहीं ना कहीं फिर भी सही रहेगा। और जो आप सपोज किसी फंड को देख रहे हैं उसकी पास्ट परफॉर्मेंस एक दो साल नहीं पांच दस सालों का ट्रैक रिकॉर्ड होगा और वहां पर जो है सिक्योरिटी भी होगी। नंबर दो, अगर आप खुद ट्रेड ही करना चाहते हैं, कईयों को होता है ना ट्रेड कीजिए, जैसे हमने SMALLCASE पर जो है एग्जांपल ली कि जब ट्रेड ही खुद करना है तो खुद ही क्यों ना कर लें, तो इसके लिए ईटीएफ्स भी अवेलेबल हैं। जैसे मैंने बताया गोल्ड से लेकर सिल्वर से लेकर म्यूचुअल फंड के जो है आपके mid cap, small cap, Nifty, bank Nifty, ये सारे बीज अवेलेबल हैं, ईटीएफ अवेलेबल हैं, ये खुद ट्रेड कर लीजिए। कौन सी बड़ी दिक्कत की बात है, अगर आप इन्वेस्टमेंट ही करना चाहते हैं तो खुद जो है इन्वेस्ट कीजिए, चाहे वो ईटीएफ हो चाहे वो आपके म्यूचुअल फंड हो। नंबर तीन, अगर आप ट्रेड ही करना चाहते हो, जैसे कि मैंने कहा अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो जो एडवाइजर्स डायरेक्टली आपको एडवाइस कर रहे हैं, अपनी advisory services दे रहे हैं, उनके पास डायरेक्टली जाइए, डायरेक्टली उनकी सब्सक्रिप्शंस या उनकी सर्विसेज लीजिए, उनकी परफॉर्मेंस चेक कीजिए, उनका ट्रैक रिकॉर्ड चेक कीजिए, उनका ओवरऑल क्या कर रहे हैं क्या नहीं, कैसे कर रहे हैं वो चेक कीजिए और खुद एग्जीक्यूट कर दीजिए। क्या दिक्कत है उसमें? आपको क्यों एक थर्ड पार्टी की इन बिटवीन जरूरत पड़ती है जहां आप अपनी मंथली, वीकली या ईयरली जो भी सब्सक्रिप्शन भी दे रहे हैं और हरास भी हो रहे हैं और परफॉर्मेंस के नाम पर कोई लायबिलिटी नहीं है। तो ये थी मेरी सजेशंस इस पूरे सिनारियो के ऊपर, कैसे बचा जा सकता है, क्यों ये SMALLCASE का जो हुआ अच्छा किया SEBI ने और क्यों जो है पोटेंशियल ये बहुत बड़ा स्कैम था और स्कैम बन सकता था। मैं रिपीट कर रहा हूं, हो सकता है कोई अल्टरनेटिव निकाल नहीं है जल्द ही, बट आप एज अ retail investor की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि समझिए, जानिए, पहचानिए, फिर काम कीजिए, क्योंकि इस मार्केट में जो यहां पर टिकेगा वो पैसा कमाएगा और टिकने के लिए सीखिए, समझिए, जानिए, कहीं भी आंखें बंद कर कर पैसा खर्चना बंद कीजिए और कहीं भी किसी प्लेटफॉर्म पर किसी बड़े शख्स ने, किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन ने पैसा लगाया है या वहां पर उनकी फंडिंग है, ये पूरी चीजें जो है देखकर इन्फ्लुएंस होना बंद कीजिए। आप as a retail investor system के साथ चलिए, रिस्पॉन्सिबल खुद भी बनिए और I am sure जो है मार्केट भी रिस्पॉन्सिबली आपको जो है तरक्कियां करवाएगा। वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कुछ गलती हो गई तो उसके लिए माफी।
उम्मीद है वीडियो एजुकेशनल पर्पस के लिए आपको अच्छी भी लगी होगी। अपने Opinion जरूर शेयर कीजिएगा। हमेशा चैनल पर टीम पार्टिसिपेट कीजिए, जैसा नंबर नहीं। धन्यवाद, ठीक है, बाय बाय।